Hey guys, welcome to the Code Behavior. So आज के इस वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे, that is the key differences between MySQL and MongoDB database. Okay, so जैसा कि आप पहले से जानते होंगे कि MySQL database क्या होता है और आपने यूज़ भी किया होगा। सो, आप में से हो सकता है कुछ लोग MongoDB के बारे में केवल सुना हो, उसको यूज़ ना किया हो, क्योंकि MongoDB क्या है कि my MySQL क्या है कि हम एक इनिशियली जब भी हम स्टार्ट करते हैं लर्निंग में या फिर जो भी, तो हम MySQL ही यूज़ करते हैं, ठीक है। MongoDB क्या है, MongoDB एक तरह से मर्न मीन के साथ यूज होता है। सो MongoDB को हम कम ही यूज़ करते हैं, ठीक है। सो, आज हम बात करेंगे कि दोनों को दोनों डेटाबेस को यूज़ क्यों हम करते हैं, ठीक है। MySQL को यूज़ करने के क्या एडवांटेज हैं, क्या डिसएडवांटेज हैं, MongoDB के क्या एडवांटेज हैं, क्या डिसएडवांटेज हैं। सो, दोनों डेटाबेस को हम स्टडी करेंगे और हम एग्जांपल भी देखेंगे कि लाइक कैसे डेटा को है हैंडल करते हैं, कैसे मैनेज करते हैं अलग अलग तरीके से, ठीक है। सो गाइज लेट्स स्टार्ट. यहाँ पे हम पहला जो देख रहे हैं MySQL और MongoDB है। तो पहला जो की डिफरेंसेस है, MySQL is a open source relational database manage, management system, ठीक है। सो यहाँ पे जो दोनों डेटाबेस हैं, दोनों क्या है, ओपन सोर्स है, ठीक है, दोनों ओपन सोर्स हैं। लेकिन पहला क्या है, रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, मतलब RDBMS है, और दूसरा जो है वो RDBMS नहीं है, ठीक है, वो क्या है, नॉन रिलेशनल है। तो रिलेशनल का मतलब ये होता है कि जो डेटा होता है MySQL में, इसमें टेबल के फॉर्म में स्टोर होता है, आई मीन रो, रोज और कॉलम में स्टोर होता है। लेकिन जो MongoDB में डेटा स्टोर होता है वो क्या होता है, डॉक्यूमेंट बेस्ड होता है, ठीक है, मतलब डॉक्यूमेंटेड स्ट्रक्चर्ड वे में स्टोर होता है। तो कोई क्या होता है, रिलेशनल वे में नहीं होता है, ठीक है। सो, जैसे आप यहाँ सेकेंड वे में देखोगे, second point, MySQL is a table structured system, ठीक है, और टेबल में क्या होते हैं, रो और कॉलम, ठीक है। और जो MongoDB है वो क्या है, डॉक्यूमेंट बेस्ड सिस्टम, मतलब डॉक्यूमेंटेड होता है। सो, अभी के लिए मैं आपको एक काम करता हूँ, अभी मैं आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ दोनों डेटाबेस के, जिससे आप इसको स्टडी करोगे डिफरेंसेस तो ज़्यादा क्लियरली समझ में आएगा। जैसे ये ये हमारा क्या है, ये है हमारा MySQL database. जैसे आपने PHP में PHP में एडमिन यूज़ किया होगा, ठीक है, या फिर डिफरेंट टाइप के जो SQL databases होते हैं और भी होते हैं, ठीक है, SQL, MS SQL होता है, ठीक है। सो और ढेर सारे डेटाबेसेस होते हैं। सो इसमें जो हमारा uh, जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे, ये क्या है, अगर मैं इसको आपको दिखा रहा हूँ, सो ये क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ है टेबल, ठीक है, ये टेबल लिखा हुआ है, और टेबल में क्या है, ये रोज़ हैं, ठीक है, आप रोज़ देख रहे हो, और ये क्या है, कॉलम्स हैं। सो जो जो हमारा डेटाबेस है, MySQL database है, उसमें जो डेटा स्टोर होता है टेबल में स्टोर होता है, और किस फॉर्म में स्टोर होता है, रोज़ और कॉलम के फॉर्म में स्टोर होता है, ठीक है। अब हम आते हैं किसमें, MongoDB database के बारे में।
ये है MongoDB database. Database का नाम क्या है यहाँ पे, ई कॉमर्स। जैसे यहाँ पे हमने डेटाबेस का नाम यहाँ पे आप देख रहे हो, डेटाबेसेस यहाँ पे लिखा हुआ है। सो डेटाबेस का नाम क्या है, ई कॉमर्स, ठीक है। अब हम यहाँ पे ई कॉमर्स हो गया, उसके बाद जो MySQL में हम देख रहे थे डेटाबेस का नाम हो गया, उसके बाद हम क्या करते थे, क्रिएट टेबल। यहाँ पे क्या क्रिएट करेंगे, कलेक्शन। टेबल, जैसे वहाँ पे हम टेबल बोलते हैं वैसे ही हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, कलेक्शन। सो जो डेटा होता है वो कलेक्शन में स्टोर होता है और किस फॉर्म में स्टोर होता है, जेसन फॉर्मेट में स्टोर होता है। जैसे आप देख रहे हो एक जेसन फॉर्मेट है डेटा, ठीक है। जैसे अगर आप कोई नया डेटा यहाँ पे इंसर्ट करोगे, ठीक है, लाइक ऐड डेटा यहाँ पे लिखा हुआ है, तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, इंपोर्ट जेसन और सीएसवी फाइल। सो हमारा जो डेटा होता है वो क्या होता है, जेसन फॉर्मेट में होता है डेटा, ठीक है, और कलेक्शन में स्टोर होता है। सो, अब हम आते हैं जिससे आप हमें क्या होगा, ज़्यादा अच्छे से आइडिया आएगा कि हम जो डिफरेंसेस बात कर रहे हैं उसमें एक्चुअली होते हैं कि नहीं, मतलब हम उसको अंडरस्टैंड अच्छे से कर पाएंगे, ठीक है। सो, पहला ये हमने देख लिया, सेकंड कि टेबल स्ट्रक्चर्ड होता है और ये क्या है, डॉक्यूमेंट बेस्ड होता है, ठीक है। थर्ड हम देखते हैं यहाँ पे MySQL is a SQL based database that uses structured query language to handle. So जो हमारा MySQL database है वो क्या है, SQL database है, ठीक है। और जो MongoDB है वो NoSQL database है, ठीक है। सो, जैसे हमने बोला कि MySQL जो है structured query language use करती है, तो MongoDB कौन सा लैंग्वेज यूज़ करता है डेटाबेस के डेटा को हैंडल करने के लिए। सो, आगे हम देखेंगे कि डिफरेंसेस में वो पता चल जाएगा आपको। फोर्थ है record is stored as a table cell structure with the row and column. ये हमने देख लिया कि जो रिकॉर्ड्स होते हैं वो टेबल में स्टोर होते हैं और किस फॉर्म में स्टोर होते हैं, रोज और कॉलम के फॉर्म में स्टोर होते हैं। MongoDB में क्या होता है, data is stored in a collection and represented in JSON, ठीक है। कलेक्शन में स्टोर होते हैं, लाइक टेबल, टेबल को हम एक रिलेवेंट नाम दे रहे हैं, क्या, कलेक्शन, ठीक है, इक्वल, और उसमें जो डेटा स्टोर हो रहे हैं किस फॉर्म में स्टोर हो रहे हैं, जेसन फॉर्मेट में, ठीक है, जेसन लाइक documents में, और इसमें रोज और कॉलम में। तो ये भी एक की डिफरेंस हो गया कि डेटा कैसे स्टोर होता है। नेक्स्ट है MySQL uses SQL। जो MySQL होता है वो SQL टाइप का डेटाबेस है, इसलिए ये क्या करता है, SQL use करता है। SQL मतलब structured query language, मतलब ये जो लैंग्वेज यूज करता है उसका नाम है structured query language. Language क्यों यूज करता है, लाइक डेटाबेस को फेच करने के लिए, अपडेट करने के लिए, डिलीट करने के लिए। सो डेटा को मैनेज करने के लिए जो हम लैंग्वेज का यूज करते हैं MySQL के केस में, उसका नाम है SQL, ठीक है। अब क्या होता है कि MongoDB में भी क्वेरी होती है, क्वेरी तो दोनों डेटाबेस में होनी होगी, होती होगी क्योंकि डेटा हम दोनों जगह हैंडल करते हैं। सो, जो MongoDB है, MongoDB uses the MongoDB query language. So इसका जो लैंग्वेज है, ज, ज, जिस लैंग्वेज में इसकी क्वेरीज लिखी जाती है उसको हम बोलते हैं MongoDB query language, okay.
सिक्स्थ हमारा की डिफरेंस है MySQL database is a less flexible in comparison to MongoDB because of its schema design. So MySQL में आप देखोगे, अगर मैं आपको यहाँ पे शो कराऊँ यहाँ पे MySQL में, सो MySQL में अगर यहाँ पे आप स्ट्रक्चर देखोगे, स्कीमा क्या होता है, स्कीमा एक तरह से डेटाबेस का स्ट्रक्चर, हम स्ट्रक्चर को डिफाइन कैसे करते हैं। अब यहाँ पे आप देखोगे क्या क्या चीज़ें हैं। आपने यहाँ कॉलम का नाम दे दिया, हमें यहाँ पे टाइप डिफाइन करना पड़ेगा। अगर आपने टाइप में वेर कर लिखा है तो उसमें हमें इसका लेंथ भी डिफाइन करना पड़ेगा कि लेंथ कितना होना चाहिए। इंट में हमें मल्टीपल टाइप्स के टाइप मिलते हैं, like int, big int, small int, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या है कि नल हम स्टोर कर सकते हैं या फिर डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होनी चाहिए, ऑटो इंक्रीमेंट, ठीक है। So multiple type of schema होते हैं किसमें, MySQL में, जिससे क्या होता है कि हमारा जो डेटाबेस का स्ट्रक्चर होता है या डेटाबेस को जो हैंडलिंग होती है थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है। सो ये ज़्यादा फ्लेक्सिबल नहीं होता कि हम कुछ भी स्टोर कर दिया। लाइक जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, लाइक अगर मैं आपको दिखाऊँ, ये क्रिएटेड एट, ये डेट टाइम है। सो इसे हम डेट टाइम स्टोर कर सकते हैं, कोई स्ट्रिंग हम नहीं स्टोर कर सकते, ठीक है। जैसे यहाँ पे क्या है, आईडी इंट है, तो इसके अंदर हम क्या स्टोर कर सकते हैं, इसमें केवल हम इंटीजर ही स्टोर कर सकते हैं, नहीं कि कोई हम स्ट्रिंग स्टोर कर लेना, हम ये नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है, इसमें कोई स्कीमा नहीं होता है। इसमें क्या होता है कि आप स्कीमा डिफाइन कर सकते हो, लाइक आप कोड के थ्रू स्कीमा डिफाइन कर सकते हो, लेकिन जो हमें डिफ़ॉल्ट मिलता है, डिफ़ॉल्ट जो स्ट्रक्चर है उसमें कोई स्कीमा नहीं होता है, जिससे हमें जो इसको ये जो है फ्लेक्सिबिलिटी इसकी ज़्यादा होती है, मतलब हम कुछ भी स्टोर कर सकते हैं। हमें ज़रूरी नहीं है कि हमें कॉलम के आगे टाइप हमें डिफाइन करना है या नल नहीं होना चाहिए या जो भी चीज़ें हैं। सो इसमें इस इस टाइप का जो रिस्ट्रिक्शन है वो नहीं होता है, डिफ़ॉल्ट तो नहीं होता है, ठीक है। कोड के थ्रू हम करते हैं, लाइक अगर आप नोड के साथ मोंगो यूज कर रहे हो तो वहाँ पे आप क्या करोगे कि स्कीमा हम डिफाइन करते हैं कि नेम स्ट्रिंग होना चाहिए, ईमेल स्ट्रिंग होना चाहिए, या फिर किसी का एज है तो इंटीजर होना चाहिए। सो वहाँ पे हम डिफाइन करते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, ये स्कीमा फ्री होता है, मतलब स्कीमा न के बराबर होता है, ठीक है इसमें। सो, अभी हमने क्या देख लिया कि MySQL database less flexible due to schema design, ठीक है। लेकिन MongoDB document schema less nature make it simple to build, ठीक है। सो इसमें स्कीमा जो होता है लेस होता है, मतलब बहुत ही कम होता है, जिससे क्या होता है इसकी फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होती है और आ, इसका यूज करना ज़्यादा इजी होता है, ठीक है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो क्या है, MySQL support join operation. Join मतलब जब भी आप डेटा हम गेट करते हैं, जैसे हमारे पास यहाँ पे मैं आप शो करूँ, यहाँ पे हमारे पास मल्टीपल टेबल्स हैं, ठीक है, मल्टीपल टेबल हैं। अब हमें क्या करना है, चार टेबल से हमें डेटा गेट करना है, ठीक है। सो इस केस में क्या होगा कि हम यहाँ पे ज्वाइन लगा सकते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम ज्वाइन नहीं लगा सकते, सॉरी।
यहाँ पे ज्वाइन का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता है MongoDB में। ओके, सो जो हमारा MySQL होता है वो ज्वाइन सपोर्ट करता है और जो MongoDB होता है ज्वाइन सपोर्ट नहीं करता है। ठीक है, सो गाइज ये हो गए multiple differences between the MySQL and MongoDB database. So अगर MySQL और MongoDB database को यूज़ करने की बात की जाए कि हमें कौन सा यूज़ करना चाहिए, किसको हमें प्रायोरिटी देनी चाहिए, तो ये टोटली बेस्ड होता है आपके प्रोजेक्ट पे, आपके डेटा के रिक्वायरमेंट पे। ठीक है, सो आपके प्रोजेक्ट का जो साइज़ है उस पर भी डिपेंड करता है। तो मल्टीपल सिनारियोज होते हैं जिसके बेस पे हम आ, हम डिसाइन सॉरी डिसाइड करते हैं कि हमें MySQL database use करना है या फिर MongoDB। ठीक है, सो इसके लिए आ, हमारा जो प्रोजेक्ट है उस पर पूरी डिपेंडेंसी होती है कि उसके अकॉर्डिंग हम क्या यूज करना चाहते हैं with the help of given feature, like MongoDB के जो फीचर हैं, MySQL के जो फीचर हैं, तो आपके प्रोजेक्ट के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो मैच कर रहे होंगे हम उसी डेटाबेस को यहाँ पे यूज करेंगे। दोनों डेटाबेस अपने आप में क्या है कि अपने आप में औसम है, दोनों को हम यूज कर सकते हैं और दोनों क्या है सिंपल है। मतलब अगर आप बात करो नॉर्मली तो दोनों सिंपल हैं यूज़ करने में, लेकिन अगर हम डिफरेंस की बात करें तो कुछ ना कुछ की डिफरेंसेस आती हैं जो कि आपने इस वीडियो में स्टडी किया। So guys if you like the video, अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेस इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें and thank you for watching this video. Thank you, thank you very much.